हाई गाईज अभार्म वैलकोम टो स्काई इंसिट्यूट आज हम करने जा रहे हैं फॉर्म, html फॉर्म काईसे क्रिएट करते हैं तो सबसे पहले हम फॉर्म टेगि यूज करते हैं कि हमने फॉर्म ओपन किया और फॉर्म क्लोज कर देंगे तो form के लिए हमेशा क्या होता है, form tag use होता है, जैसे कि मैं आपको बता रहा हूँ, पर हमेशा यह याद रखिए, form open भी होगा और close भी होगा, ठीक है, उसमें सबसे पहले form में क्या होता है, कि अगर मुझे किसी का नाम लिखना है, तो मेरे पास एक input आना चाहिए, ठीक है, य यानि कि आपने क्या करना है, input लेना है, online website से, तो आपको input लिखना पड़ेगा, किस type का लेना है, मतलब आपको किसी का name input लेना है, किसी का mobile number input लेना है, कुछ भी लेना है, तो सबसे पहले किसी भी text type लेना है, या कुछ चीज text में लिखवानी है, उस तरीके से, तो यहाँ यहाँ पर type क्या होगा, text, तो यानि कि हमारा क्या tag बना, input type text, यानि कि हम input करना चाहते हैं, किस type का, text type का, और काईस इसे close कर देंगे, यहाँ पर यह close हो गया, तो गईस safe करेंगे, यहाँ से, safe करा, और यहाँ पर जाके मैं refresher के आपको दिखाता हूँ, तो यहाँ पर input बन ठीक है, however, यहाँ पर number भी input होगा, ठीक है, लेकिन वहाँ आगे, जब JavaScript के lessons स्टार्ट करेंगे, तो बताएंगे, यहाँ पर text कैसे लिया जा सकता है, number कैसे नहीं लिया जाएगा, ठीक है, तो अभी फिलाल यहाँ से इसको अटा देते हैं, अब next देख लेते हैं, जैसे कि ह में किसी का mobile numbers है, ठीक है, mobile numbers है, तो हमने क्या करा, input, same, input कराने हैं ना, अब किस type कराना है, हमें type, किस type कराना है, number type का, and you, m, b, e, r, number type का, ठीक है, तो number type को यहाँ पर लिखा मैंने, save करा है, ठीक है, तो देखेगा, यहाँ पर, look at this, mobile यहाँ पर आगे, क्योंकि मैंने break tag न तो आप, यहाँ पर number ले सकते हैं, आप, जैसे कि number का input ले सकते हैं, आप, look at this, मैं अगर किस type का input राना है email type का तो यहां से email ठीक है email और यहां पर save करूँगा तो यहां पर देखिए email type आजाएगा बट यहां पर कैसे पता चलेगा कि आपको यह email ही ले रहा है जैसे कि मैंने यहां पर लिखा text तो ले रहा है और यह number भी ले रहा है जब मैं यहां पर कई submit जवाब करेंगे मैं आपको आगे बटन का भी बताऊंगा ठीक है next video में बट उसकी dedicate video रहेगी एक और अभी मैं आपको radio बटन और check box बटन भी नहीं बताऊंगा उसकी भी dedicated video बनाऊंगा यूँकि उसमें भी काफी अची चीज़े होती है जो लोग miss out कर करेंगे तो यहां पर यह वैलिडेट करेंगा कि यहां पर आपका email में at the rate नहीं है जैसे कि आपको यहां पर दिखा रहा है प्लीज इंक्लूड and add the rate in the email address फैस 454 is missing and add the rate यहां पर भी आपको देखिए वैलिडेट करके बता रहा है कि यहां पर add the rate please add किजिए जैसी मैं add कर दूँगा उसके बाद भी error आएगा look at this मैं आपको यहां पर दुबार दिखा जाता हूँ add तो कर दिया कि add the rate आ गया लेकिन add the rate के बाद भी तो कुछ होता है न तो देखिए यहां पर validate करेगा देखिए लिखा रहा है न please enter a part following add the rate fast 454 add the rate is incomplete क्यूंकि add the rate के बाद हमें gmail.com इसका institute.in ठीक है ऐसा लिखना होता है तो यहां पर भी आपको पूरा पूरा validate करके दिखा रहा है कि यहां पर आपकी email id प्रॉपर नहीं है ठीक है guys तो यहां पर यहां पर validate हो जाता है हाला कि हम जब form बना लेते हैं जब CSS सीख लेते हैं CSS के बाद जावास्क्रीप आती है ह उससे validate करते हैं लेकिन यहाँ पर भी बहतर तरीका है validate करने का guys next आता है कि अगर आपको यहाँ पर किसी से date input लेनी हो ठीक है, तो आप input लिखेंगे, simple, input लिखा, type, क्या लेना है, date लेना है, simple, तो यहाँ पर आप date लिख देंगे, ठीक है, date लिख देंगे, और save करेंगे, यहाँ पर देखें, refresh करके, मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर date आगया, date, month, and year, look at this, अब यहाँ पर किसी-किसी browser मे यहाँ पर variation आपको देखने के लिए मिल सकता है, कि अगर for example, Mozilla में आप इसे open करेंगे, तो आपको यह dash की जगे, आपको slash दिखाए देगा, या फिर month पहले आ जाएगा, ठीक है, तो अलग-अलग versions में, अलग-अलग browsers में यह अलग-अलग तरीके से दिखाए देगा, लेक यह calendar आ चुका है, अब बाकि आप यहाँ से भी ऐसे input कर सकते हैं, और casually भी ऐसे input कर सकते हैं, 1996, ठीक है, इस तरीके से, आपको rename करना हो, तो फिर यहाँ पर, मलब, दुबार से input करना हो, तो आप कर सकते हैं, so guys, next मैं आपको बताता हूँ, color, color क्या होता है, for example, आपको कहीं क पूस कर सकते हैं, तो इसी तरीके से हमारा जो आता है, input type, यहाँ पर कहा लेखेंगे, color, और remember this, यहाँ पर यू नहीं है, मैंने जान पुछ कर भी, यहाँ पर यू नहीं लगाया है, देखिए, ठीक है ना, तो यहाँ पर जो color है, उसकी spelling यही होगी, c-o-l-o-r, because, यह American accent पे बना हुआ है, जो हमारा HTML है, American accent पे बना हुआ है, जैसे कि Markyoo है, Markyoo में हम behavior लिखते हैं, तो behavior में भी हमारा you miss out रहता है, और वो रहना भी चाहिए, ठीक है, मतलब एक तरीक से अच्छा भी, एक तरीक से बुरा भी है, उससे हमें बहांस नहीं करनी है, किसी दे जाके, बस हमें यह ध्यार नखना है, कि यह American accent पे बना हुआ, that's why you is not there, right, और यहां पर मैं save करूँगा इसे, और यहां से मैं refresh करूँगा, look at this, यहां पर color आ चुका है, मैं click करूँगा, तो यह देखिए, यहां पर color आ चुका है, कोई सा भी आप select कर सकते हैं, ठीक है, तो ऐसे आ हमारा कहीं पर search बार होता है, इसे Amazon ये flip part पर आपको search करना होता है, तो वहां पर search बार आता है, जैसे कि input type equals to, यहां पर आप लिखेंगे search, ठीक है, देखिए, कितना easy है, मतलब जो चीज़ आपको चाहिए, वो type में आप लिख दीजिए, यह निए कि आपको यहां पर sound सु mobile number, number, email के लिए email, date पर date, color पर color, search पर search, अब मैं save करता हूँ उसे, यहां refresh करिया, देखिए, यह search के लिए आ गया, ठीक है, तो यहां पर यह search बार आ चुका है, look at this, ठीक है, तो यह आ चुका है, तो guys, अब next पर चलते हैं, हमारा search बार भी हो गया, guys next देख लेते हैं हमारा password, यानि कि जैसे कि आपको पताओगा, हम password लिखते हैं, तो वो by default dot dot सा बना आ जाता है, तो वो कैसे आता है, हम input type equals to password लिख देते हैं, pss word, ठीक है, इसे यहाँ पर save करेंगे, देखें यहाँ पर आ तो जाएगा, यहाँ पर लिखावा, लेकिन जो भी मैं लिखूँगा, यहाँ पर type करूँगा, तो वो देखें, dots में आ जाएगा, look at this, ठीक है, password यहाँ पर ऐसे आ जाता है, ठीक है guys, तो यहाँ से भी आप password का input ले सकते है, guys मैं आपको एक चीज और बताना चाहूँगा, यहाँ पर form के अंदर, कि अगर आपको इसका size बड़ा करना है, ठीक है, अगर आपको size बड़ा करना है, तो यहाँ पर एक attribute आता है, password का ही नहीं, जितने भी यहाँ पर है, किसी का भी, बस color को छोड़ कर, ठीक ह मैंने यहाँ पर save कर दिया, और मैं refresh करूंगा, देखिए बढ़ गया 30 columns तक, ठीक है, पहले यहाँ तक था, अब यहाँ तक हो गया, ऐसी 40 तक करूंगा मैं, तो 40 तक हो जाएगा, ठीक है, तो यह देखिए, यहाँ पर size बढ़ गया इसका, ठीक है guys, एक तो हुई यह चीज और आप ध्यान लखिए, जो भी आप यह करेंगे, तो यह form के अंदर होना चाहिए, अगर form के बाहर होगा, तो यह work नहीं करेगा, किसी भी कीमत पर, ठीक है guys, तो यह form के अंदर होना चाहिए, यह military है, guys, next बताता हूँ आपको मैं time, जैसे कि मैं यहाँ से, इसे यहाँ से करता हूँ time, ठीक है, time यहाँ यहाँ पर save करूँगा, तो यहाँ आप देखिए, तो guys, आप देख सकते हैं, यहाँ पर आ चुका है, और यह guys, 24 hours का format है, यानि कि आप 24 hours तक का format देखिए, देखिए, मैं 20 करूँगा, 20 आ चुका है, ठीक है, और कितने ही minutes आप देदेगे, फॉर्म के अंदर, और और भी मैं feature में आगे dedicated videos बनाने वाला हूँ, फॉर्म से related, तो guys, उसके लिए आप stay tune करना, या फिर मेरे चैनल को subscribe कर लिजेगा, तो guys, मैं आपको एक last thing बताना चाहता हूँ, वो है placeholder, जैसे कि आपने कहीं कहीं देखा होगा website sites पे, कि आपको example देते दिया, और save करूँगा, तो देखिए आप यहाँ पर यह देखिए, placeholder आ चुगा है, मतलब यह highlight रहेगा थोड़ा सा, मतलब dim रहेगा, और click करेंगे, आप इसे अठाट सकते हैं, और यहाँ पर कोई भी आप चीज लिखेंगे, लिखने में आ जाएगी, जो कि guys, बहुत ही useful है, आप mobile number में भी आप लिखके दे सकते हैं, आपको 10 pages का लिखना है, तो access करके 99 करके दे सकते हैं, आप email id में भी कर सकते हैं, जैसे कि मैं आपको एक और बार करके दिखाता हूँ, देखिए, मैंने placeholder लिख दिया, आप यहाँ पर लिखता हूँ, example, sky institute at the red gmail.com, ठीक है, ह email लिख दिया है, और यहाँ से refresh करूँगा, देखिए, आज क्या, आ चुका है, यहाँ पर यह, ठीक है guys, तो इस तरीके से आप अपना placeholder भी दे सकते हैं, तो guys, आपको यह वीडियो कैसी लगी, क्या आपके proper समझ में आया, मुझे comment section में लिखना जरूर, क्यों guys, मुझे feedback क सक जरूरत है, क्योंकि जो मैं समझा रहा हूँ, जो मैं आप तक बात पुचाने चारा हूँ, क्या वो आपके समझ में आ रही है या नहीं आ रही है, यह मुझे feedback में जरूर बताएगा, आप मुझे comment section में लिखके जरूर बताएगा, और guys, अगर आपको कोई question हो, तो भी जो comment section में लिखके पूछेगा जरूर, so guys, मिलते हैं next video में, till then, stay strong, bye bye